नमस्कार, News4nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। बिहार में कुछ ही महीनों बाद विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में जहां एक तरफ चुनाव आयोग तैयारियां कर रहा है, वहीं दूसरी तरफ पार्टियों ने भी पूरी कमर कस ली है। पूरे तरीके से जो चुनावी तैयारियां हैं वो हो रही है। इसी बीच कंफ्यूजन बरकरार है कि चुनाव होगा या नहीं होगा, लेकिन इस समर में कूदने के लिए पार्टियों की तैयारी भी दिख रही है, क्योंकि अगर ये साल छूट गया तो पाँच साल तक बिना सैनिटाइजर के हाथ मलना पड़ेगा और ये सभी पार्टियां जानती है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सभी पार्टियां ये भी जानती है कि अकेले वो चुनाव नहीं लड़ सकती है। शायद यही वजह है कि गठबंधन की बात की जाए या फिर महागठबंधन की, हर जगह ये कोशिश की जा रही है कि जो रूठे हैं उन्हें मनाया जाए, उनको साथ लेकर आगे की लड़ाई लड़ी जाए। लेकिन ये स्पष्ट होता नजर नहीं आ रहा है। जो पूरा दांवपेच है वो सिर्फ एक जगह आके अटक रहा है, वो है सीट शेयरिंग को लेकर। सीट शेयरिंग को लेकर स्थितियां जो है वो स्पष्ट नहीं हो पा रही है, जो तस्वीर है वो धुंधली ही नजर आ रही है। हालांकि बात की जाए 2015 के विधानसभा चुनाव की, तो ऐसे समय में सब कुछ आ, सही हो चुका था, सभी पार्टियों ने एक दूसरे को मना लिया था, सीट शेयरिंग को लेकर बातें भी हो गई थी, आगे कैसे लड़ाई लड़ना है, कौन सा मुद्दा होगा, ये सब कुछ लगभग तय हो गया था। लेकिन इस बार के चुनाव को लेकर जहां एक तरफ ये कंफ्यूजन है कि कोरोना काल में चुनाव होगा या नहीं, लेकिन दूसरी तरफ रूठने और मनाने का सिलसिला भी जोरों पर है। बिहार विधानसभा के चुनाव के लिए कम से कम एक बात तो तय है कि संभावना वाले किसी दल में अकेले चुनाव लड़ने की हिम्मत नहीं है। सबको सहारे की जरूरत है, लेकिन कुछ दलों को छोड़ दें तो बाकी में दोस्तों के बारे में ढंग से बातचीत तक नहीं हो पा रही है। इसमें सबसे बड़ी बाधा 2015 का विधानसभा चुनाव है। उसमें सीटों का जिस ढंग से बंटवारा हुआ था, अधिसंख्य दल वही तरीका इस चुनाव में भी आजमाना चाहते हैं। किसी दल को उस चुनाव की तुलना में कम सीट नहीं चाहिए। पेच इसी मुद्दे पर आकर फंस रहा है। महागठबंधन को समग्रता में सबसे बड़ी कामयाबी मिली। 243 सीट में से 178 सीटों पर उसकी जीत हुई, फिर भी जनता दल यूनाइटेड को वास्तविक जीत का मजा नहीं आया। 2010 की तुलना में उसे ठीक 44 सीटों का घाटा हुआ था। 2010 में उसके विधायकों की संख्या 115 थी, वहीं 2015 में इकहत्तर हो गई। 2020 के चुनाव में जेडीयू उस क्षति की भरपाई करना चाहता है, इसके लिए उसे कम से कम 122 सीटें चाहिए। उसकी ये मांग लोक जनशक्ति पार्टी को सशंकित कर रही है और शायद यही वजह है कि अब चिराग पासवान भी रूठे नजर आ रहे हैं। 2015 की सीटों की संख्या भारतीय जनता पार्टी को भी कम सीटों पर लड़ने से रोक रही है। सवाल है कि अगर 100 से आसपास सीटें मिले तो उससे बाकी संतावन उम्मीदवार कहाँ जाएंगे जो बीते चुनाव में खड़े हुए थे। किसी किसी सीट पर मामूली वोटों से उसकी हार हुई थी।
बीजेपी को भी मलाल है। अधिक सीटों पर लड़ने के बावजूद 2015 में उसके सिर्फ तिरपन उम्मीदवार जीत पाए थे। 2010 में उसके इक्यावन विधायक थे। हालांकि अकेले में बीजेपी को रिकॉर्ड चौबीस दशमलव चार फीसदी वोट मिले थे। एनडीए फिर भी इत्मीनान में हो सकता है। उसके घटक दल जेडीयू और बीजेपी में अपेक्षाकृत अनुशासन है। नाराज लोगों को समझाने या फिर उन्हें मुआवजे के तौर पर कुछ देने का भरोसा देकर संतुष्ट करने की क्षमता भी है, लेकिन यही क्षमता एलजेपी में नहीं है। वो एक सीमा से कम सीटों पर राजी नहीं होगी। एनडीए में सिर्फ यही समस्या है कि वो एलजेपी को राजी कर ले। वैसे जेडीयू बीजेपी में सीटों को लेकर होने वाले कोई भी मतभेद सलट सकता है। दोनों के बीच सीटों के साथ उम्मीदवारों की भी अदला बदली हो सकती है। महागठबंधन में राष्ट्रीय जनता दल के सामने भी जेडीयू वाला ही संकट है। 2015 में सबसे कम सीट 101 सीटों पर लड़ा था। बेशक उसे शानदार जीत हासिल हुई थी। 2010 की तुलना में उसे विधानसभा की अड़सठ सीटों का लाभ मिला था। सो वो भी इस बार अधिक से अधिक सीटों पर चुनाव लड़ना चाह रहा है। सूत्र ये भी बताते हैं कि उसके दूसरी बड़ी सहयोगी कांग्रेस को बता दिया है कि 150 से कम सीटों पर हम नहीं लड़ने वाले हैं, यानी कि rjd ने ये क्लियर कर दिया है। इसका मतलब है कि वो कांग्रेस सहित अन्य सहयोगी दलों के लिए सिर्फ तिरानवे सीटें ही छोड़ रहा है। इसी में वाम दलों को, राष्ट्रीय लोक समता पार्टी को, विकासशील इंसान पार्टी को, सभी को हिस्सा देना है। कांग्रेस 2015 की तुलना में अधिक सीटों पर लड़ना चाहती है। पार्टी की अंदरूनी बैठक में तय किया गया है कि सभी लोकसभा सीटों की दो-दो विधानसभा सीटों पर लड़ा जाए। यह हिसाब 80 सीटों का है, यानी कि 2015 में इकतालीस में से 27 सीटों पर जीत हुई थी। 2010 की तुलना करें तो उसे 23 सीटों का लाभ मिला था। कांग्रेस को उम्मीद थी कि rjd पर दबाव देकर वो अधिक सीट पर ले लेगी, पर rjd इस पर भी संतुष्ट नहीं है। तो सीटों का ये दावपेच बरकरार है। हालांकि गठबंधन की बात की जाए या फिर महागठबंधन की, हर जगह स्थितियां सेम ही नजर आ रही है। एक तरफ गठबंधन में बात की जाए तो एनडीए में चिराग पासवान ने जिस तरह से तल्ख तेवर अपना लिया है, वो भी एक चुनौती है कि कैसे गठबंधन के जो घटक दल हैं वो एक दूसरे को मनाएंगे, कैसे एक साथ मिलकर आगे की रणनीति बनाएंगे। दूसरी तरफ महागठबंधन की बात की जाए तो कई दिनों से जीतन राम मांझी अल्टीमेटम दे रहे हैं और सीट शेयरिंग को लेकर कांग्रेस भी दबाव बनाने की कोशिश कर रही है। यहाँ तक कि चार दिनों से शक्ति सिंह गोहिल patna में ही थे, बिहार में वो आए और बात भी की उन्होंने, रात में डिनर भी हुआ, लेकिन अब तक ये स्पष्ट नहीं हुआ है कि सीट शेयरिंग को लेकर कौन क्या कुछ कह रहा है, कि सभी यही दावा कर रहे हैं कि जो विधानसभा चुनाव होने हैं ऐसे में उन्हें ज़्यादा सीटें चाहिए। देखना दिलचस्प होगा कि आखिर ये सीट शेयरिंग वाला मामला कब तक ठंडा होता है। देश और दुनिया के तमाम अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4nation। नमस्कार।